हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास ASP.NET Core 6 की लेक्चर सीरीज चल रही है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं इंस्टॉलिंग bootstrap, tailwind CSS और jQuery in ASP.NET Core 6 application. भाई देखो, जिस तरह से आपको पता है हम ASP.NET Core 6 को यूज़ करके वेब एप्लीकेशन बनाते हैं और वेब एप्लीकेशन जब भी हम बनाते हैं तो वहाँ पे हमें मोस्टली कोई CSS framework की ज़रूरत पड़ती है, जिस तरह से bootstrap हो गया या tailwind css हो गया। इसी तरह अगर हमें कोई एडिशनल कोई जावास्क्रिप्ट चाहिए तो उसके लिए हम jQuery या दूसरी लाइब्रेरीज का भी यूज़ करते हैं। मतलब हमारे पास बेशुमार ऐसी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज होती हैं जिसको हम अपनी ASP.NET Core 6 application के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो ASP.NET Core 6 के अंदर जो क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज हैं, जिस तरह से bootstrap हो गया, tailwind, jQuery वगैरह हो गया, उसको आप किस तरह से इंस्टॉल करते हो वो हम आज के इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। मतलब बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज को ऐड करना अपनी ASP.NET Core 6 application के अंदर। और देखो, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ यही तीन लाइब्रेरीज हैं, और भी बहुत सारी लाइब्रेरीज जो आप यूज़ करना चाहते हो उन सब का एक मेन तरीका है जो कि हम आज के इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा चैप्टर नंबर 24 और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, installing Bootstrap, Tailwind, jQuery in ASP.NET Core 6। ठीक है, तो बगैर टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो में और एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं और वहाँ पे ये क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ से मैं आता हूँ क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे आ जाओ, नीचे आ जाओ। देखो यहाँ पे मैं जो ASP.NET Core की एप्लीकेशन यूज़ करूँगा वो होगी एम्प्टी एप्लीकेशन। भाई देखो, एम्प्टी एप्लीकेशन क्यों यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि देखो ये जो हमारे पास mvc की एप्लीकेशन होती है ना, जिसके अंदर mvc की टेम्पलेट होती है जो कि एम्प्टी टेम्पलेट नहीं होती, इसके अंदर हमें पहले से बहुत सारे फोल्डर्स मिल जाते हैं। मतलब इसके अंदर mvc के फोल्डर्स भी मिल जाते हैं, इसके अंदर bootstrap, jQuery, JavaScript वगैरह के फोल्डर्स भी हमें पहले से मिल जाते हैं। इसलिए मैं यहाँ पे एम्प्टी एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ ताकि मैं आपको स्क्रैच से ये कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ASP.NET Core empty को आपने सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखो जो प्रोजेक्ट नेम है, इस प्रोजेक्ट का नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ इंस्टॉलिंग bootstrap. ठीक है, और भी बहुत सारी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज हैं जो मैं बताऊंगा इस लेक्चर में, लेकिन देखो उसका मैंने नाम क्या रख दिया, इंस्टॉलिंग bootstrap. ठीक है, फिर आगे करते हैं नेक्स्ट। उसके बाद देखो dot net six long term support आपने ये चूज करना है और फिर आ जाओ यहाँ पे क्रिएट के ऊपर हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखो इंस्टॉलिंग bootstrap के नाम से हमारे पास ये एप्लीकेशन आ चुकी है और देखो अभी तक इसके अंदर कोई भी फोल्डर्स मौजूद नहीं है। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर कंट्रोलर और एक व्यू यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, राइट क्लिक करते हैं अपने इस प्रोजेक्ट के ऊपर, ठीक है, और यहाँ पे मैं एक फोल्डर ऐड करता हूँ, ठीक है, उसका नाम मैं रखूँगा कंट्रोलर्स, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ ऐड पे न्यू फोल्डर, ठीक है, इसका नाम यहाँ पे मैं क्या रख रहा हूँ, कंट्रोलर्स, ठीक है, ठीक है, एंटर करते हैं और उसके बाद यहाँ पे एक मैं होम कंट्रोलर यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो आपने राइट क्लिक करना है, ऐड पे जाना है और फिर यहाँ से देखो कंट्रोलर आपको नज़र आ रहा होगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे mvc कंट्रोलर एम्प्टी, ठीक है, ऐड के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो mvc कंट्रोलर एम्प्टी यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पे देखो मैं अपने कंट्रोलर का नाम क्या रख रहा हूँ, होम कंट्रोलर, ऐड के ऊपर क्लिक करते हैं। तो ये देखो हमारे पास ये होम कंट्रोलर क्रिएट हो चुका है और इसके अंदर बाय डिफॉल्ट एक इंडेक्स मेथड आ चुका है, ठीक है। तो इस इंडेक्स एक्शन मेथड के साथ मैं एक व्यू अटैच कर लेता हूँ। तो इंडेक्स के ऊपर आपने राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपने आ जाना है ऐड व्यू के ऊपर और यहाँ से हमने सेलेक्ट करना है रेजर व्यू, ठीक है। रेजर व्यू को आप डबल क्लिक करो, ठीक है। ऐड व्यू के बाद यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा व्यू का नाम क्या रखना है, टेम्पलेट क्या सिलेक्ट करना है, हम इसको एज इट इज़ रहने देते हैं और यहाँ पे आके ऐड के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो ये देखो हमारा इंडेक्स व्यू यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो भाई देखो सबसे पहले अगर मैं यहाँ तक अपनी एप्लीकेशन को रन करके दिखाऊँ, लेकिन उससे पहले अगर आप यहाँ पे आ जाओ, देखो हमारी प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल के अंदर, ठीक है, राउटिंग के लिए मुझे यहाँ पे क्या करना है मैंने आपको बताया था। देखो सबसे पहले ये वाली जो लाइन है इसको आप कमेंट आउट कर दो, क्योंकि जब आप रन करोगे आपको यहाँ पे हेलो वर्ल्ड नजर आएगा, लेकिन हमें हेलो वर्ल्ड नहीं चाहिए, तो इसको मैं यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ, कंट्रोल के कंट्रोल सी, ठीक है। देखो इसको मैंने यहाँ से कमेंट आउट कर दिया और अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास ऐप है ना, ठीक है, इससे पहले यहाँ पे मैं एक लाइन ऐड करता हूँ, ठीक है। ये जो वेरिएबल ऐप है इससे पहले मैं एक लाइन ऐड करता हूँ और वो क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं लिखता हूँ सबसे पहले देखो बिल्डर, ठीक है, बिल्डर यही जो ऊपर वेरिएबल है, ठीक है, उसके बाद डॉट, उसके बाद यहाँ पे आपने लिखना है सर्विसेज, ठीक है। देखो आपको नजर आ रहा होगा नीचे सर्विसेज, ठीक है, एंटर करते हैं और फिर उसके बाद यहाँ पे ऐड करना है आपने एक मेथड जिसका नाम है ऐड कंट्रोलर विद व्यूज, ठीक है। ये मेथड आपने यहाँ पे ऐड करना है जिससे हमारे पास यहाँ पे कंट्रोलर और राउटिंग के साथ जो भी हमारे पास कंट्रोलर और व्यूज की सेटिंग होती है वो हमें मिल जाएगी, ठीक है। ये वाली लाइन ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, देखो ऐप डॉट रन से पहले एक कोड आपने यहाँ पे लिखना है जो कि मैंने आपको राउटिंग के कॉन्सेप्ट के अंदर समझाया था, और वो ये वाला कोड है, ठीक है। यहाँ पे देखो इसके अंदर देखो यही जो ऐप वेरिएबल है इसके साथ मैप कंट्रोलर राउट, और इसके अंदर मैंने बताया हुआ है कि भाई सबसे पहले होम कंट्रोलर चलेगा, फिर इंडेक्स का एक्शन मेथड चलेगा, आईडी आपके पास ऑप्शनल होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आके मैं इस एप्लीकेशन को रन करता हूँ और रिजल्ट देखते हैं कि हमारे पास क्या आता है। तो यहाँ पे देखो आपको रिजल्ट नजर आ रहा है, रिजल्ट में आपको क्या नजर आ रहा है, इंडेक्स, जो कि हमारा इंडेक्स व्यू हमें रिटर्न करवा रहा था। और भाई देखो आपको यहाँ पे ये डार्क थीम नजर आ रही होगी। भाई देखो ये जो मैं क्रोम ब्राउजर यूज कर रहा हूँ ना, इसके अंदर मैंने एक एक्सटेंशन इंस्टॉल की हुई है जो कि मेरी वेबसाइट्स को, सारी वेबसाइट जो भी मैं क्रोम ब्राउजर पे विजिट करता हूँ उसको डार्क थीम में अपीयर करवाती है, ठीक है। और वो एक्सटेंशन कौन सी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे जाओ थ्री डॉट्स में, ठीक है, और यहाँ पे देखो मोर टूल्स में चलते हैं और यहाँ पे देखो आपको एक्सटेंशन नजर आ रहा होगा, इसको मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे देखो ये टॉप लेफ्ट साइड पे आपको नजर आ रहा होगा डार्क रीडर, जो कि क्या करता है हर वेबसाइट के लिए डार्क मोड ओपन कर देता है, जो कि हमारी आई साइट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि आपको पता है मुझे ग्लासेस भी लगे हुए हैं तो मेरी आंखों को ये ठंडक पहुंचाता है और अक्सर लोगों को ये डार्क मोड पसंद आता है, ठीक है। तो ये वाली एक्सटेंशन आप इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हमें रिजल्ट मिल गया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपनी bootstrap और दूसरी जो क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज है उसको इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ विजुअल स्टूडियो में, यहाँ पे आके मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है। तो भाई यहाँ पे देखो हमें अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक एक्स्ट्रा फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करना है, ठीक है। और उस फोल्डर के अंदर हमारी जितनी भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज हैं उनको हम इंस्टॉल करते हैं। और उस फोल्डर का क्या नाम है, उस फोल्डर का नाम है ट्रिपल डब्ल्यू रूट। तो मैं यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ, ठीक है। देखो अपने प्रोजेक्ट के ऊपर राइट क्लिक करो, ऐड पे आ जाओ और यहाँ पे आके न्यू फोल्डर ले लेता हूँ मैं, ठीक है। देखो न्यू फोल्डर आ गया। इसको रीनेम मैं क्या कर रहा हूँ, इसका नाम मैं रख रहा हूँ डब्ल्यू डब्ल्यू रूट। तो आपने भी यही ख्याल रखना है कि इसका नाम यही रखना है और कोई नहीं रखना, ठीक है। तो यहाँ पे आके देखो जैसे ही मैं एंटर करूंगा तो इसका आइकन चेंज हो जाएगा, देख रहे हो इसका आइकन देखो एक ग्लोबल वर्ल्ड टाइप का एक आइकन हो गया है। भाई देखो ये वाला जो फोल्डर है ना डब्ल्यू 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 रूट, इसकी एक स्पेशल मीनिंग है हमारी ASP.NET Core application के अंदर। और वो क्या है कि देखो जितनी भी हमारी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज है ना, जिस तरह से bootstrap हो गया, jQuery हो गया और दूसरी लाइब्रेरीज हो गई, उन सब की जो फाइल्स हैं, जो CSS JS की फाइल्स हैं, वो सारी आप यहाँ पे स्टोर करते हो। मतलब जितनी भी स्टैटिक फाइल्स हैं, जिस तरह से bootstrap की, jQuery की, वो सारी आप इस फोल्डर के अंदर ऐड करोगे, ठीक है। मैं आपको इसके बारे में एक पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, यहाँ पे आ जाओ। देखो पहला पॉइंट क्या कह रहा है, All static files like Bootstrap, CSS, JS, jQuery are placed inside www root folder. मतलब क्या कह रहा है, जितनी भी आपकी स्टैटिक फाइल्स हैं, जिस तरह bootstrap हो गया, CSS, JS, कहीं और आप कोई एनिमेशन, ट्रांजिशन वगैरह के लिए कोई लाइब्रेरीज यूज करना चाह रहे हो, jQuery use करना चाह रहे हो, तो वो सारी स्टैटिक फाइल्स कहलाती हैं, क्योंकि उसके अंदर हम चेंजिंग नहीं करते मोस्टली, ठीक है, वो फिक्स रहती है, इसलिए उनको स्टैटिक फाइल्स कहा जाता है। उनको आपने कहाँ पे रखना है, डब्ल्यू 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 रूट फोल्डर। और देखो हमारे पास ये नहीं था ये वाला फोल्डर, इसलिए हमने इसको क्रिएट किया था, ठीक है। और देखो दूसरा point important, images folder is also placed in W W root folder. देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई, आपको पता है ना हम इमेजेस भी अपनी वेबसाइट में डिस्प्ले करवाते हैं, इमेजेस को भी स्टैटिक फाइल्स कहा जाता है, ठीक है। तो इमेजेस का जो फोल्डर होगा वो फोल्डर भी हम कहाँ पे बनाएंगे, अपने इसी डब्ल्यू डब्ल्यू रूट वाले फोल्डर के अंदर, ठीक है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपने याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ। अब देखो, अब मैं सबसे पहले bootstrap को इंस्टॉल करके बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे देखो आपके जो प्रोजेक्ट है आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, फिर आपने जाना है ऐड के ऊपर, और फिर आपने जाना है यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा क्लाइंट साइड लाइब्रेरी, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो देखो जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा एक विंडो ओपन हो गई, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, हेडिंग देखो ऐड क्लाइंट साइड लाइब्रेरी, और यहाँ पे देखो प्रोवाइडर में आपने क्या सिलेक्ट करना है, यहाँ से C D N G S, सही है। सी डी एन मतलब कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, इसका मतलब जिस तरह हम bootstrap, jQuery वगैरह के सी डी एन यूज करते हैं ना, तो उसी तरह का काम हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। मतलब ये जो हमें bootstrap प्रोवाइड करेगा वो कौन करेगा, सी डी एन जी एस।
ये हमें प्रोवाइड करेगा। और यहीं से हम क्या करेंगे, अपनी जो भी फाइल्स वगैरह हैं उनको डाउनलोड करके यहाँ पे लेकर आएंगे। कहाँ पे, अपने प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मुझे bootstrap को ऐड करना है, तो आपने सबसे पहले यहाँ पे bootstrap का नाम लिखना है। भाई देखो जब आप bootstrap की लाइब्रेरी को यहाँ पे यूज करना चाह रहे हो ना, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ट्विटर bootstrap. ये देखो आपको नजर आ रहा है, ये थर्ड पे आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो आप थर्ड पे आके यहाँ पे आके एंटर करोगे तो ये देखो, ये देखो नजर आ रहा है आपको ट्विटर bootstrap. और इसका जो लेटेस्ट वर्जन है bootstrap का वो कौन सा है, 5 वर्जन। और 5 के अंदर भी देखो 5.2.3, ये इस वक्त इसका लेटेस्ट और स्टेबल रिलीज है, तो मैं इसी को यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखो जैसे ही आपने इसको लाइब्रेरी को यहाँ पे सिलेक्ट किया तो देखो ये नीचे बता रहा है कि कौन कौन सी फाइल्स आएंगी, देख रहे हो। यहाँ पे देखो css का फोल्डर है, इसके अंदर कुछ फाइल्स हैं, नीचे आ जाओ, यहाँ पे आपको जावास्क्रिप्ट का फोल्डर भी देखने को मिलेगा, ये देखो जेएस, और इसके अंदर भी देखो जावास्क्रिप्ट की फाइल्स हैं जो कि bootstrap से रिलेटेड है, देख रहे हो। मतलब ये सारी फाइल्स आपके इस प्रोजेक्ट के अंदर क्या हो जाएंगी, इंस्टॉल हो जाएंगी। लेकिन भाई देखो बहुत सारे डेवलपर्स अभी तक bootstrap 5 के ऊपर नहीं आए, कुछ लोग bootstrap 4 पे भी काम कर रहे हैं, कुछ लोग अभी तक bootstrap 3 के ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो अगर आपको कोई पर्टिकुलर वर्जन यहाँ पे इंस्टॉल करना है तो उसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे देखो आप यहाँ पे लगाओ एट द रेट, और एट द रेट के बाद यहाँ पे अगर आप 4 वर्जन यूज़ करना चाह रहे हो तो आपने सिंपल लिखना है 4। तो ये देखो जैसे ही आप 4 लिखोगे, देखो 4 के जितने भी वर्जन हैं, ठीक है, वो सारे आपको यहाँ पे दिखा रहा है, देख रहे हो। और नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो 3 भी आपको दिखा रहा है, मतलब अगर मैं 4 हटा के यहाँ पे 3 देता हूँ तो देखो bootstrap 3 के भी सारे वर्जन हैं, देख रहे हो। Bootstrap 2 भी आपको यहाँ पे दिखा रहा है, सही है। लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे, लेटेस्ट वर्जन यूज करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, सिंपल आपने यहाँ पे ट्विटर bootstrap लिखना है, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ पे आके एंटर करोगे इसको सिलेक्ट करके, तो लेटेस्ट वर्जन आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। और भाई देखो ज़रूरी नहीं है कि आपने bootstrap ही यहाँ पे यूज़ करना है, अगर कोई और css फ्रेमवर्क है, जिस तरह से मैंने आपको बताया tailwind, ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख दो tailwind, ये देखो tailwind css यहाँ पे आ रहा है। और जैसे ही आप यहाँ पे आके इसको सिलेक्ट करके एंटर करोगे, ठीक है, तो ये देखो उसका भी जो आपके पास लेटेस्ट वर्जन है उसकी जो भी फाइल्स वगैरह हैं वो सारी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको bootstrap, ट्विटर bootstrap यहाँ पे यूज़ करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपने लिखना है ट्विटर और नीचे आ जाओ, देखो ट्विटर bootstrap को एंटर करते हैं, ठीक है। और ये जितनी भी फाइल्स हैं अब इसको इंस्टॉल करते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपने इंस्टॉल के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है, इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है भाई। और एक बात याद रखनी कि जब आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे आपका इंटरनेट लाजमी कनेक्ट होना चाहिए। और यहाँ पे देखो बॉटम लेफ्ट साइड पे आ जाओ, यहाँ पे देखो आपको एक मैसेज नजर आ रहा होगा रिस्टोर ऑपरेशन कंप्लीटेड, इसका मतलब वो जो इंस्टॉलेशन है वो हमारे पास कंप्लीट हो चुकी है। तो अब यहाँ पे देखो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट फोल्डर के अंदर आ जाओ, इसको एक्सपेंड करते हैं और इसके अंदर देखो आपके पास एक लिब मतलब लाइब्रेरी नाम से एक फोल्डर आया, इसको एक्सपेंड करो और इसके अंदर देखो ट्विटर bootstrap, इसको भी एक्सपेंड करो और ये देखो इसके अंदर तीन फोल्डर्स हैं, css, JSS और SCSS। तो देखो css को अगर मैं एक्सपेंड करता हूँ तो ये देखो bootstrap css नजर आ रहा है, इसको एक्सपेंड करो, देखो min dot C S S इसके अंदर है, सही है, css की सारी फाइल्स इसके अंदर है। फिर अगर मैं JS की बात करूँ, इसको एक्सपेंड करो, ठीक है, देखो bootstrap dot J S और इसके अंदर आप इसको एक्सपेंड करो, min dot J S आपको यहाँ मिल जाएगी, सही है। मतलब यहाँ पे देखो ट्विटर bootstrap से रिलेटेड जो भी हमारे पास फाइल्स फोल्डर्स थे वो यहाँ पे आ चुके हैं। और भाई देखो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी आप कोई भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरी ऐड करते हो ना, तो आपके पास आपके इस प्रोजेक्ट के अंदर एक एक्स्ट्रा जेसन फाइल भी ऐड होती है, और वो कौन सी है देखो नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो आपको ये फाइल नजर आ रही है libman dot जेसन, मतलब लाइब्रेरी मैनेजर डॉट जेसन। कौन सी लाइब्रेरीज यहाँ पे क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज की बात कर रहा है जो कि डब्ल्यू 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 रूट के अंदर मैंने ऐड की हैं, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे अपने डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर एक भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरी ऐड करते हो ना, तो उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो इस फाइल के अंदर ऐड हो जाती है। कौन सी फाइल, libman dot जेसन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड पे यहाँ पे बता रहा है भाई देखो ट्विटर bootstrap और उसका ये वाला वर्जन इंस्टॉल किया गया है, और डेस्टिनेशन मतलब ये जो इसकी फाइल्स इंस्टॉल की गई हैं वो कहाँ पे की गई हैं, यहाँ पे देखो इस पाथ के अंदर, इस डेस्टिनेशन, इस लोकेशन के अंदर इंस्टॉल की गई हैं। देख रहे हो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट लिब और ट्विटर bootstrap, सही है। तो एक तो ये तरीका है अपनी क्लाइंट साइड लाइब्रेरी को ऐड करने का। पहला तरीका क्या है कि भाई आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, अपने प्रोजेक्ट के ऊपर ऐड पे जाना है और यहाँ से क्लाइंट साइड लाइब्रेरी आपने सेलेक्ट करना है, और यहाँ से फॉर एग्जाम्पल अगर मैं jQuery ऐड करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आप jQuery लिखो, एंटर करो और देखो jQuery से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ पे देखो नीचे टारगेट लोकेशन में आपको बता रहा है कि भाई ये कहाँ पे जाके इंस्टॉल होगी, सही है। आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो jQuery इंस्टॉल हो जाएगी। लेकिन अब मैं आपको एक दूसरा तरीका बताता हूँ। भाई यहाँ पे देखो जब आपके पास ये वाली फाइल ऐड हो जाती है, कौन सी फाइल, libman dot जेसन, तो आप क्या करो, देखो ये वाला जो ब्लॉक है, ठीक है, कर्ली ब्रैकेट है, आपने इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे कॉमा लगाओ, कॉमा के बाद नीचे आके आप यही कर्ली ब्रैकेट यहाँ पे पेस्ट कर लो। और अब मैं कह रहा हूँ भाई मुझे यहाँ पे ट्विटर bootstrap नहीं बल्कि मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, jQuery चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं लिखता हूँ jQuery, तो ये देखो यहाँ पे वही इंटेलिजेंस आपको दिखा रहा है, jQuery पे आपने यहाँ पे एंटर करना है और ये देखो इसका जो भी लेटेस्ट वर्जन है वो यहाँ पे आ गया। लेकिन फिर वही बात, अगर आपको इसका jQuery का लेटेस्ट वर्जन नहीं चाहिए, कोई पुराना वर्जन चाहिए, जिस तरह से यहाँ पे 3 है, 2 भी था, ठीक है, देखो 2 के सारे आ रहे हैं, सही। लेकिन मैं यहाँ पे कहता हूँ कि भाई मुझे लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे चाहिए, किसका, jQuery का, ठीक है। तो jQuery लिख के यहाँ पे एंटर करता हूँ, देखो इसका लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे आ गया। और अब मैं कह रहा हूँ इसकी लोकेशन क्या सेट करनी है, यहाँ पे देखो ये जो ट्विटर bootstrap है इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और मैं यहाँ पे कहता हूँ कि भाई डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर लिब का फोल्डर है और लिब के अंदर ये jQuery के अंदर हमारी जो भी फाइल्स हैं jQuery की वो सारी इस लोकेशन पे ऐड हो जाएं, ठीक है। लेकिन भाई देखो अभी मैंने यहाँ पे जैसे ये लिखा है, देखो हमारे पास डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर अभी तक jQuery नहीं आई, अभी तक हमारे पास सिर्फ क्या है, ट्विटर bootstrap है। तो jQuery की फाइल्स कब आएंगी, जब आप अपनी इस libman.json file को सेव करोगे, ठीक है। तो अब आपने यहाँ पे क्या करना है, आपने अपने कीबोर्ड से सिंपल प्रेस करना है कंट्रोल एस, मतलब आपने अपनी इस फाइल को सेव करना है, क्योंकि यहाँ पे देखो आपको टॉप पे स्टार का यहाँ पे सिंबल नजर आ रहा है, इसका मतलब ये फाइल अभी सेव नहीं हुई। तो आपने क्या करना है, कंट्रोल एस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल एस करोगे तो यहाँ पे देखो नीचे बॉटम लेफ्ट साइड पे दोबारा वही मैसेज आ रहा है, रिस्टोर ऑपरेशन कंप्लीटेड, और यहाँ पे देखो लिब के अंदर आपको jQuery का फोल्डर मिल गया, ठीक है। देखो मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ तो यहाँ पे देखो jQuery आपको नजर आ रहा है और इसके अंदर जो भी इसकी फाइल्स थी वो हमें यहाँ पे मिल गई हैं। तो आप इस तरह से भी यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसी कर्ली ब्रैकेट को आप कॉपी करके इसके अंदर जो भी आपको लाइब्रेरी चाहिए वो आप चेंज करके उसकी लोकेशन चेंज करके आप यहाँ पे अपनी लाइब्रेरीज को ऐड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। इसी तरह अगर आपको tailwind चाहिए और भी कुछ चाहिए, उन सब को आप यहाँ पे उसकी कॉन्फ़िगरेशन सेट कर सकते हो। ठीक हो गया, समझ में आया। अब मैं क्या करता हूँ, अब यहाँ पे मैं अपनी एक मास्टर फाइल ऐड करता हूँ जिसको हम क्या कहते हैं, underscore layout dot C S H T M L. ये हमने अपने इसी लेक्चर सीरीज के अंदर पढ़ा था कि मास्टर पेज की फाइल होती है जो कि हमारे सारे व्यूज के साथ कनेक्टेड होती है, ठीक है। तो मैं वो ऐड कर लेता हूँ, लेकिन उसके लिए यहाँ पे देखो आपको ये व्यूज़ का फोल्डर नजर आ रहा है, तो व्यूज़ के ऊपर मैं राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ऐड पे चलते हैं और यहाँ पे मैं न्यू आइटम ले लेता हूँ। और यहाँ पे देखो आपको लिस्ट में नजर आ रहा होगा रेजर लेआउट, आपने इसको सिलेक्ट करना है और देखो इस फाइल का नाम क्या है, underscore layout dot C S H T M L. इसको मैं एज it is रहने देता हूँ और ऐड के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो ये देखो आपके पास ये वाली फाइल आ गई, ये मास्टर पेज वाली फाइल होती है A S P dot net core के अंदर। तो आप देखो bootstrap की फाइल है, jQuery की फाइल है, ठीक है, जावास्क्रिप्ट की फाइल है, वो मैं यहाँ पे ऐड करूंगा। यहाँ पे ऐड करने से फायदा क्या होगा कि फिर मैं इस फाइल को अपने सारे व्यूज के साथ कनेक्ट करवा लूंगा और फिर इस फाइल के अंदर जो जो क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज आपके पास मौजूद होंगी उनको मैं सारे व्यूज के अंदर क्या कर सकता हूँ, यूज कर सकता हूँ, ठीक है, सही है। तो देखो ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट है, ठीक है, इसको मैं एक्सपेंड करता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पे ट्विटर bootstrap को एक्सपेंड करता हूँ, इसके अंदर यहाँ पे देखो css को एक्सपेंड करता हूँ और ये देखो ये आपको bootstrap css नजर आ रही है, इसके अंदर आप देखो यहाँ पे min डॉट सी एस एस, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो मैं हेड के टैग के अंदर ये वाली जो bootstrap dot min dot C S S है इसको ऐड करता हूँ। तो किस तरह से ऐड करना है, आपने सिंपल इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, ठीक है। देखो मैं इसको यहाँ से ड्रैग करता हूँ और मैं इसको ले जाता हूँ हेड के ये जो क्लोजिंग टैग है इसके ऊपर। तो ये देखो जैसे ही मैंने यहाँ पे इसको ऐड किया तो देखो ये ऐड हो गया, लेकिन इसके साथ देखो आपके पास ये मैप फाइल भी आई है, ये मुझे नहीं चाहिए, तो इस लाइन को मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो ये देखो ऑटोमेटिक ये आपके पास ऐड हो गई। लेकिन भाई यहाँ पे देखो आपके पाथ के अंदर अभी यहाँ पे देखो ये डब्ल्यू डब्ल्यू रूट भी लिखा हुआ है, तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, मतलब इसको देने की जरूरत हमें नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखो ये जो टिल्ड सिंबल है किसको रेफर कर रहा है, आपके रूट प्रोजेक्ट को, मतलब इंस्टॉलिंग bootstrap. और यहाँ पे देखो उसके बाद मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिब दे रहा हूँ, मतलब यहाँ पे मैं डब्ल्यू डब्ल्यू रूट को नहीं दे रहा। क्यों नहीं दे रहा? क्योंकि W W root by default public होता है, इसको आपने अपने पाथ में देने की जरूरत नहीं होती। ठीक हो गया, तो इस तरह से मैंने bootstrap ऐड कर ली। फिर यहाँ पे देखो नीचे आ जाओ, ये जो bootstrap की जावास्क्रिप्ट की फाइल होती है, ठीक है, इसको मैं यहाँ से बंद करता हूँ, css को। यहाँ पे देखो जावास्क्रिप्ट है, जेएस, इसको एक्सपेंड करते हैं और यहाँ पे देखो bootstrap की जो जेएस फाइल है, ठीक है, मैं इसको यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पे बॉडी से पहले ड्रैग कर लेता हूँ, ड्रॉप कर लेता हूँ। और फिर देखो यहाँ पे भी इसकी मैप फाइल आई है, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। सही है, सही कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, सही देखो कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है। और देखो यहाँ से भी आपने क्या करना है, ये डब्ल्यू डब्ल्यू रूट यहाँ से आपने हटा देना है। सही है। और भाई देखो आपको पता है कि जितनी भी जावास्क्रिप्ट फाइल्स होती हैं वो हम बॉडी के क्लोजिंग टैग से पहले इस तरह से रखते हैं, और जो bootstrap की फाइल है उससे पहले हम jQuery रखते हैं। ठीक है, तो देखो नीचे आ जाओ, यहाँ पे jQuery भी है ना हमारे पास, ये देखो टॉप पे jQuery, इसको एक्सपेंड करते हैं तो यहाँ से मैं jQuery भी ले लेता हूँ। ठीक है, इसकी मिन फाइल यहाँ से ले लेता हूँ और ये जो जावास्क्रिप्ट की ये जो bootstrap वाली फाइल है ना, इसको मैं यहाँ पे इस तरह से ऐड कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे देखो इसकी भी मैप फाइल आई है तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। सही, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले jQuery की फाइल है और फिर bootstrap की जावास्क्रिप्ट की फाइल है, और फिर यहाँ पे देखो आपके पास ये वाली फाइल है, कौन सी, bootstrap की css फाइल। ठीक है, तो अब मैं क्या करता हूँ, इस bootstrap को मैं यूज करता हूँ। कहाँ यूज करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो अपने इंडेक्स के अंदर यहाँ पे मैं इसको यूज करता हूँ, लेकिन अभी मुझे ये जो मेरी लेआउट वाली फाइल है इसको मुझे अटैच करना है इंडेक्स के साथ। तो अटैच कैसे करूँगा, यहाँ पे देखो लेआउट की प्रॉपर्टी, ये मैंने आपको बताया था। ठीक है, लेआउट की प्रॉपर्टी यूज करता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे मैं इसका पाथ देता हूँ। पाथ किस तरह से दूंगा, देखो पहले टिल्ड सिंबल जो कि हमारे रूट प्रोजेक्ट को रेफर करता है, और उसके बाद यहाँ पे देखो व्यूज़ का फोल्डर है, और व्यूज़ के अंदर मैं कह रहा हूँ कि भाई ये वाली फाइल है जिसका क्या नाम है, layout dot C S H T M L. ठीक है, layout dot C S H T M L मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आ जाओ, देखो व्यूज़ है, ठीक है, यहाँ पे देखो व्यूज़ है, व्यूज़ के अंदर आपको ये वाली फाइल नजर आ रही होगी layout dot C S H T M L. ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह से मैंने क्या दे दिया, इसको यहाँ पे मैंने पाथ दे दिया। अब मैं क्या करता हूँ, bootstrap अप्लाई करता हूँ अपने इस एच वन के टैग के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये जो एच वन है ना, ठीक है, जिसके अंदर इंडेक्स है, यहाँ पे मैं क्लास यूज करता हूँ bootstrap की। ठीक है, आप सबको पता होगा उस क्लास का नाम, और वो है बी जी प्राइमरी। सही है, इसी तरह अगर मैं इसी को यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, नीचे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं इसको बी जी डेंजर भी दे देता हूँ, जो कि हमें रेड कलर यहाँ पे अप्लाई करेगा। ठीक है, नीचे आके इसको पेस्ट करता हूँ और एक और यहाँ पे दे देता हूँ, यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ बी जी सक्सेस। ठीक हो गया, सही है। और अब अपनी एप्लीकेशन को रन करते हैं और चेक करते हैं कि bootstrap हमारे पास यहाँ पे अप्लाई हो रही है या नहीं हो रही। ठीक है, तो यहाँ पे आके मैं इसको रन करता हूँ, तो भाई देखो एप्लीकेशन रन हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे देखो, देखो इंडेक्स के ऊपर जो मैंने bootstrap की क्लासेस अप्लाई की थी वो हमें यहाँ पे नजर नहीं आ रही। उसकी एक मेन रीजन है, मतलब उसकी एक बहुत बड़ी वजह है, और वो वजह क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो थर्ड पॉइंट देखो क्या कह रहा है, app dot use static files. मतलब हमारे पास एक मेथड है जिसका क्या नाम है, यूज स्टैटिक फाइल्स। देखो क्या कह रहा है, without this method you can not access static files like bootstrap, CSS, JS, jQuery etcetera. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि अगर आपने ये वाला मेथड अपनी एप्लीकेशन में कॉल नहीं किया तो तब तक आप अपनी स्टैटिक फाइल्स को एक्सेस नहीं कर सकते। मतलब जिस तरह से bootstrap हो गया, jQuery हो गया, इमेजेस हो गया, तो इस मेथड को कॉल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन इस मेथड को हम कहाँ कॉल करेंगे, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। अपनी एप्लीकेशन को मैं स्टॉप करता हूँ और यहाँ पे देखो आपकी एप्लीकेशन के अंदर ये जो प्रोग्राम डॉट सी एस वाली फाइल है ना, इसके अंदर आप यहाँ पे आ जाओ और यहाँ पे देखो ये जो आपको ऐप वाला वेरिएबल नजर आ रहा है, इसके नीचे यहाँ पे आप आ जाओ। यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ ऐप डॉट और यहाँ पे मैं यूज करता हूँ यूज स्टैटिक फाइल्स। देख रहे हो ये वाला मेथड, और इसकी लोकेशन भी देख लो कि इसको मैं कॉल कहाँ पे कर रहा हूँ, यहाँ पे ये जो ऐप है ना इसके बाद मैं यहाँ पे इसको कॉल कर रहा हूँ, क्योंकि देखो जब तक आप ये वाला मेथड कॉल नहीं करोगे तब तक आप अपनी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज को अपनी एप्लीकेशन के अंदर एक्सेस नहीं कर सकते। इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक मेथड है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिडिलवेयर है जो आप अपनी इस प्रोग्राम डॉट सी एस एस के अंदर ऐड करते हो, ठीक है। तो अब मैं अपनी एप्लीकेशन को रन करता हूँ और अब अपना रिजल्ट देखते हैं। तो ये देखो bootstrap की क्लासेस यहाँ पे ऐड हो गई। देखो ये बीजी प्राइमरी है, फिर बीजी डेंजर मतलब रेड, और बीजी सक्सेस मतलब हमारे पास ग्रीन, ठीक है। तो देखो बिल्कुल सक्सेसफुल तरीके से हमारे पास क्लाइंट साइड लाइब्रेरी यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है हमारी ASP.NET Core 6 application के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो लास्ट पॉइंट देखो क्या कह रहा है, लिबमैन जेसन, जिसके अंदर हमारी जितनी भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज थी उसकी जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन है वो यहाँ पे हमारे पास कंटेन होती है, मतलब यहाँ पे स्टोर होती है। और ये फाइल कब आती है, जब आप अपनी फर्स्ट कोई भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरी ऐड करते हो ना डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर, तो तब आपके पास ये वाली फाइल क्रिएट होती है। फिर आप इसी फाइल के अंदर से क्या कर सकते हो, और क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज भी इसके अंदर आप ऐड कर सकते हो। और भाई देखो एक पॉइंट आपको बताता जाऊं, यहाँ पे जो मैंने अभी एप्लीकेशन यूज की थी वो कौन सी थी, mvc टेम्पलेट वाली। लेकिन भाई यहाँ पे देखो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाह रहा हूँ। अभी जो मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन यूज की थी वो कौन सी थी, ASP.NET Core empty web application. लेकिन अगर आप mvc टेम्पलेट को यूज करके कोई एप्लीकेशन बनाते हो, ठीक है, तो उसके अंदर ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट वाला फोल्डर है ना, ये पहले से मौजूद होता है, और डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर आपके पास bootstrap भी पहले से ऐड होती है। और चूंकि हम ASP.NET Core 6 use कर रहे हैं तो यहाँ पे bootstrap का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, 5। तो वो जो bootstrap 5 का वर्जन है वो भी पहले से इस डब्ल्यू डब्ल्यू रूट फोल्डर के अंदर ऐड होता है। तो आपको अगर कोई और क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज ऐड करनी है तो आपने सिंपल क्या करना है, यहाँ पे देखो मैं इसको स्टॉप करता हूँ आपने सिंपल क्या करना है, अपने प्रोजेक्ट के ऊपर राइट क्लिक करना है, ठीक है, फिर ऐड पे जाना है और यहाँ से क्लाइंट साइड लाइब्रेरी को जब आप सिलेक्ट करोगे तो जो भी आपको यहाँ पे क्लाइंट साइड लाइब्रेरी चाहिए उसका आप नाम यहाँ पे दोगे और उसको इंस्टॉल कर लोगे, ठीक है। मतलब ये तरीका आप एम्प्टी प्रोजेक्ट के अंदर भी यूज कर सकते हो और mvc टेम्पलेट के अंदर भी आप ये तरीका यूज कर सकते हो। जिस तरह अगर मैं आपको अपनी एक एप्लीकेशन दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, फाइल पे चलते हैं और रिसेंट प्रोजेक्ट में एक ओपन करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा मॉडल्स इन ASP core, ठीक है, जिसके अंदर हमने मॉडल्स की बात की थी, रिपोजिटरी पैटर्न की बात की थी। इस प्रोजेक्ट को मैं ओपन करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा ये हमने mvc टेम्पलेट को यूज करके प्रोजेक्ट बनाया था ना, तो यहाँ पे देखो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट आपको पहले से नजर आ रहा होगा, इसको आप एक्सपेंड करो, देखो css का फोल्डर इसके अंदर, वो जो हमारे पास पर्टिकुलर साइट की css होती है ना ये है, ठीक है। आप इसको बंद करो, यहाँ पे आ जाओ लिब के अंदर, देखो लिब के अंदर आपको bootstrap नजर आ रही है, jQuery नजर आ रही है, jQuery वैलिडेशन नजर आ रही है। मैं bootstrap को एक्सपेंड करता हूँ, देखो इसके अंदर डिस्ट है, इसको ओपन करो, देखो css है, और ये देखो अगर मैं एक bootstrap की फाइल ओपन करके आपको दिखाऊं तो ये देखो यहाँ पे bootstrap का कौन सा वर्जन यूज हो रहा है, देखो 5 वर्जन यूज हो रहा है, लेकिन हमने इससे भी ज्यादा लेटेस्ट वर्जन ऐड किया था, ठीक है। तो अगर आपको कोई और क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज ऐड करनी है तो आप क्या करोगे, सिंपल डब्ल्यू रूट में जाओगे, ऐड पे जाओगे और यहाँ पे देखो क्लाइंट साइड लाइब्रेरी है, आप यहाँ पे इसको सिलेक्ट करोगे और अपनी मर्जी की जो भी आपको क्लाइंट साइड लाइब्रेरी चाहिए वो सिलेक्ट करके यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक हो गया। तो इस तरह से हम अपनी क्लाइंट साइड लाइब्रेरीज को ऐड करते हैं अपनी ASP.NET Core के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो इस लेक्चर के अंदर कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor.